पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा बिजली बिल जलाने पर जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने निशाना साधते हुए कहा कि शिवराज पावर पीड़ित है, आठ नौ महीने से पीड़ित है, जब से पावर गई है बिजली के बिल की समस्या आई है, इसको लेकर किसी ने खड़ा किया है तो उसके जिम्मेदार पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान हैं। चुनाव जीतने के बाद इन्होंने कहा बिजली के पूरे बिल माफ और दो सौ रुपए में बिजली मिलेगी। कुछ बिल जारी कर दिए दो सौ रुपए के लिए, लेकिन इसके लिए जो पैसे की व्यवस्था होती है वो बजट होता है, वो बजट नाम की कोई चीज शिवराज सिंह चौहान ने नहीं की। अगर बजट का प्रावधान कर देते तो ये पैसा कहां से आएगा? अगर कोई बजट नहीं है, जो बाईस हजार तीन सौ पिचासी घोषणाएं उन्होंने की थी, ये सब फर्जी घोषणाओं के बिल हैं। और अब जो गरीब लोग हैं सौ यूनिट जला रहे हैं और सौ यूनिट बिजली बिल आ रहा है।
बिजली बिल का जवाब मुख्यमंत्री ने कल वहाँ दे दिया है मंदसौर में, और बिजली के उस पर उन्होंने रियायत दी है। और ऐसा है कि शिवराज सिंह चौहान जी पता नहीं आठ नौ महीने कैसे की जो पावर गई है, ये केवल पावर पीड़ित हैं और कुछ नहीं है। ये बिजली के बिल की जो समस्या आई है, इसको खड़ा अगर किसी ने किया है तो उसके लिए पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी जिम्मेदार हैं। वो ऐसे कि चुनाव के जस्ट पहले चुनाव जीतने के लिए इन्होंने कहा कि पूरे बिल माफ, दो सौ रुपये में लगेंगे, और कुछ बिल जारी कर दिए दो सौ के उस समय। लेकिन इसके लिए जो पैसे की व्यवस्था होती है, जो बजट होता है, वो बजट नाम की कोई चीज़ पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने की। अगर वो बजट का प्रावधान कर देते कि भैया ये पैसा जो माफ़ किया यहाँ से आएगा, ये पैसा जो दो सौ रुपये आपने कर दिया ये ऐसे होगा, कोई बजट नहीं। जो बाईस हज़ार तीन सौ पिचासी जो घोषणाएं उन्होंने की थी, वो ये छियासी थी जो आखिरी उनका चलते चलते कर तो हो सकता है इसी सरकार बन जाए, मगर ये छियासी फेल हो गया और ये बर्डन जो है मध्य प्रदेश की सरकार पे आ गया है। और ये कह रहे हैं कि जो हमने फर्जी घोषणा की थी वो, वो बिल तो आएंगे, भाई आपने कोई बजट का प्रावधान किया नहीं, ये पहले के सब बिल है। और अभी तो जो लोग हैं गरीब लोग, वो सौ रुपये यूनिट जला रहे हैं, सौ रुपये आ रहा है उनका, सौ यूनिट बहुत होती है, उसको जला रहे हैं।
जन अभियान परिषद।
ये, ये पैसा शिवराज सिंह चौहान जी को पंद्रह साल में जो पैसे इकट्ठे किए हैं इनने, उससे भर देना चाहिए।